रावनामसा खम्मा गणी, मैं हूँ नैनुमाली, प्यू कुकिंग में आपका फिर से गवर स्वागत है, तो में लेको है अपके लिए आज नहीं रेसिपिक, जो एपल की सबजी, वो दिखने में एकदम अच्छी हो, स्वादिश लगरी, वो बनाने में एकदम आसान है, तो चलते हैं, वीडियो सुरू करते हैं, तो आये इसके लिए क्या क्या चीज क्या हो सकता है, तो देखिया, ये बड़ी एपल है, वोई सेवेन है, पत्ली साइज में कटिंग की हुए, एक प्याद है, चोटी साइज में कटिंग की हुए, लस्मन, अध्राग, अरी मिर्च, औ अब चलते हैं, गेस के पास, तो देखिया, मैंने ये गेस पर कड़ाई रख दी थी, इसमें मैंने दू बड़ा चमस्य ओविल गरम करने के लिए रख दिया था, तो ये गरम हो चुका है, अब मैं इसमें राई और जीरा चटक चुका है, अब मैं इसमें लस्मन, अब इसमें प्याज एक करूँगी, अब इसमें प्याज एक करूँगी, अब इसे कलर चैन हो जाए तक तक मैं प्याज को पकाऊँगी, तो देखिये ये प्याज को चैन हो चुका है, अब मैं इसमें टमाटर एक करूँगी, तो वैसे तो आप टमाटर को इसकी प्यूरी बनाके भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने कट करके डाला है, अब इस टमाटर को भी जब तक यह ना रह जाए तक तक मैं इसे पकाऊंगी, तो देखिए इसमें टमाटर भी पाउच चुका है, अब मैं इसमें अल्दी पाउदर एड कुरूँगी, यह रैट से की पाउडर है, और इसमें नम्मक स्वाधन सार अभी आड़ करते हैं, तो देखिए अब इसमें पेल छोड़ दिया है, अब इसमें एपल आड़ कुरूँगी, अब इसमें मिक्स कर दो देखिए, अब इसमें फोड़ा सा पाणी आड़ कुले ही, देखिए मेना आधी गिलास में भी इतना सा पाणी रखा हुआ है जब तक यह अच्छा से घुलना गया तक तक मैं इसे पकाऊंगी अब इसे में ठकन लगा कर रखेते हूं इस इदम श्लो मीडी में देखिए सब्जी बन चुकी है अब इसे में गर्मसाला एड करूंगी अब इसे में गर्मसाला डालने के बाद में इसे एक मिनट तक और ठकर रखेना तो देखें एक मिनट हो चुका है और सब्जी बन कर तयार हो चुकी है अब इसमें दन्या आड करूंगी सब्जी बन कर तयार हो चुकी है तो देखिए सब्जी दिखने में किती अच्छी है आपको ये अच्छा लगा हो ताप भी बना कर देखना और कमेंट में दिखना तो ये सब्जी कैसी है तो देखिए एक पल की सब्जी बन चुकी है तो आपको ये वीडियो पसंद आया त सेहर करना और कमेंट करना ना और पास और बेल आइकन को दबना मत बुले जय ही जय बन